स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज दोस्तों हम REET के लिए जो टॉपिक है principles of teaching English, उसके बारे में आपके लिए मैं नोट्स लेके आया हूँ। साथ ही मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताता चलूँगा। वीडियो पूरा ज़रूर देखें आप। देखिए, following principle in teaching English, teaching English के फॉलोइंग प्रिंसिपल्स के बारे में हम कर रहे हैं। देखिए, पहला है लर्निंग by doing, यानी करके सीखो। ये क्या है देखिए दोस्तों, इस पर क्या क्वेश्चन आएगा कि लर्निंग by doing जो है वो किस तरीके का प्रिंसिपल है। देखिए, चाइल्ड सेंटर्ड, बच्चे को ध्यान में रखकर ये है, ये प्रिंसिपल काम करता है। और एक्टिवनेस, यानी बच्चा एक्टिव होगा, काम करेगा तो वो करके सीखेगा, इसी आधारित पर है। और चाइल्ड सेंटर्ड का मतलब बच्चे की ही इसमें महत्वपूर्ण भूमिका है, टीचर इसमें पैसिव है और बच्चा इसमें एक्टिव है। इस तरीके का क्वेश्चन इस पर बन सकता है। अगला है principle of imitation. अब मैं आपको बता देता हूँ, imitation मतलब होता है अनुकरण। अनुकरण का सिद्धांत छोटे बच्चों के लिए जो है लागू होता है प्राइमरी तक के लिए। Learning by imitation, teacher group parents, यानी कि एक जो बच्चा है वो अपने टीचर को अनुकरण करता है, जो उसके साथ वाले बच्चे हैं उनको देखकर और अपने माता-पिता को देखकर वो क्या है वैसी ही एक्टिविटी करता है। तो दोस्तों principle of imitation से हम ये समझ सकते हैं कि बच्चा जो भी आसपास चीज़ें देखता है उन्हीं को दोहराता है। तो ये क्या है दोस्तों, ये भी चाइल्ड सेंटर्ड है इसमें, और इसमें साथ साथ बच्चों के इन्वायरमेंट का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। इस पर भी दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद है principle of linking with life. सबसे इंपॉर्टेंट है लिंकिंग विद लाइफ, यानी जीवन से जोड़ना, आसपास के वातावरण पे जोड़ना। देखिए ये क्या है, इन्वायरमेंट पर आधारित है, बेस्ट और इजी, छोटे बच्चों के लिए यूजफुल। तो छोटे बच्चों के लिए सबसे बेस्ट जो प्रिंसिपल है लिंकिंग विद लाइफ, यानी कि उन्हें आसपास की चीज़ों से जोड़ देना, इन्वायरमेंट पर आधारित। और सबसे बेस्ट प्रिंसिपल ये है, जैसे मान लीजिए हम क्लास में बच्चे को पढ़ा रहे हैं और बच्चा जैसे किसी पंखे को जानता है तो हम उसे English में फ़ैन करके बताएं, आसपास घर में वो किसी चीज़ को जानता है हम उसे English सिखाएं, तो बहुत ईजी तरीके से सीख सकता है। और ये भी चाइल्ड सेंटर्ड है, इसमें बच्चे का रोल <clears throat> ज़्यादा है, बच्चे को ध्यान में रख के ये प्रिंसिपल काम करता है। अगला है principle of reinforcement. Reinforcement का मतलब होता है पुनर्बलन, एक्शन को रिपीट करने पर रिस्पॉन्ड करना, रीइंफोर्स करना लर्निंग के लिए यूजफुल। इसका मतलब ये है कि अगर कोई बच्चा कोई कार्य करता है और हम उसे कहते हैं बहुत शाबाश या बहुत अच्छा कार्य किया आपने, तो हम उसे क्या कर रहे हैं, एक तरीके से हम उसे प्रेरणा दे रहे हैं ताकि वो उस कार्य को दोहराए। तो ये क्या है, इससे क्या होता है, एक्शन रिपीट होता है, रिपीटेशन ऑफ एक्शन। तो दोस्तों ये हमने सीखे। इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ प्रिंसिपल ऑफ ग्रेडेशन। ग्रेडेशन का मतलब होता है सरल बनाना, सीखने में आसान बनाना। इसके अंदर दो होते हैं, प्रिंसिपल ऑफ ग्रुपिंग और प्रिंसिपल ऑफ सीक्वेंसिंग।
ग्रुप में करना उसको और सीक्वेंसिंग में करना। ग्रुपिंग का मतलब होता है साउंड के आधार पर, जैसे हम वेट, हाइट, लाइट, राइट इस तरीके से सिखाएं। सिचुएशन के आधार पर ब्रदर, सिस्टर, मदर, यानी जो भी जिनको वो जानता है। Structure of sentence, we are playing, they are playing, इस तरीके से सिखा सकते हैं ग्रुप में। मीनिंग के आधार पर ब्यूटीफुल, चार्मिंग, इस तरीके से हम एक साथ चीज़ों को सिखा सकते हैं। प्रिंसिपल ऑफ ग्रुपिंग कहलाता है। उसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ सीक्वेंसिंग। इसमें है ग्रामर के आधार पर, वर्ड्स के आधार पर और मीनिंग के आधार पर। सीक्वेंस कैसे कर सकते हैं, ग्रामर के स्ट्रक्चर के आधार पर, उसके बाद वर्ड्स के आधार पर और फिर उसके बाद मीनिंग के आधार पर हम उसको सीक्वेंसिंग कर सकते हैं। अगला है प्रिंसिपल ऑफ प्रेजेंटेशन, प्रस्तुतिकरण। इसमें क्या है, मॉडल रीडिंग बाय टीचिंग, यानी जो क्लास में जो है टीचर मॉडल रीडिंग करता है, लेसन को पढ़ता है, उनको समझाता है। Introduction of lesson, examples used, student pronunciation and postures, principle of presentation के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो सारे प्रिंसिपल हैं इन पर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ये नहीं है कि आप इसको याद कर लें, इसलिए इसलिए मैंने आपको विस्तार समझाया है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपके लिए REET के लिए ऐसे ही ईजी लैंग्वेज में नोट्स ला सकूँ। धन्यवाद।